सो हेलो गाइज क्या हाल चाल उमिद है कि आप सब वड़ियाई होंगे सो गाइज आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्यूंकि आज हम बात करने वाले है पब जी मोबाइल लाइट के सीजन नाइन के ओपिशेल रिवार्ड लिक हो चुके उ और हाग आइज अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करें हो यार जल्दी से सब्सक्राइब किजिए और बेल आइकन को भी आल पर प्रेस किजिए क्यूंकि मैं इसी तरीके के पब जी मोबाइल लाइट के नियू नियू अपडेट और टिप् का तो चलिए फ्रेंड्स आज की रोज जल्दी से बीना कोई टाइम रिस्ट की शुरू कर लेते हैं कि जाइन गोच्ट को सबसे पहले हमें देखने को मिल सकती है यह वाला एरोप्लेन की स्कीन जी हागाइज देखने में बहुत अच्छे दिख रहे हैं साथ साथ इसके बाद हमें देखने को मिल सकती है यह वाला हिलमेट की स्कीन देख सकते हो गाइस कुछ इस प्राकार ये वाला हेल्मेट हमें देखने को मिल सकता है और उसके बाद हमें देखने को मिल सकते है HERE ये वाली O-P मतलब क्या ही बाताओं में बहूत ही बाढ़रा दिक रही है आपको केसी लगी कमेंट Черकर जरूर बतनामँ वह तो बहुत अच्छे लग रही है और हो सकता है कि हमारे विनर पास में भी आज जाए और उसके बाद देख सकते हैं गाज हमें देखने को मिल सकता है ये वाली पैन की स्किन ये भी बहुत ओपी दिख रही है मतलब इसका ये गोल्डर कलर की है और उस पर एक मुर्गा दिखा दिखा दिये रहा है जिसके हाथ में कार 98 है और उसने लेवल 3 का हैडमेट पेहना है मतलब भी बहुत अच्छा दिख रही है उसके बाद देख सकते हैं गाज ये वाली हमें हमको पैन की स्किन देखने को मिल सकती है मतलब इन दोनों में से कौन से बेख पैन की स्किन हमारी विनर पास में होगी उसके बाद हमें देखने को मिल सकती है ये वाली UMP9 की गन स्किन मतलब ये दिखने में बहुत अच्छा मतलब बहुत दिख रही है और यह हो सकता है कि हमारी विनर पास में आज आए और उसके बाद हमको देखने को मिल सकती है एक और MP9 की स्कीन बट गाइज यह हमें विनर पास में देखने को नहीं मिलेगी बलकि यह इसका कोई इवेंट आएगा मतलब देख सकते हो जैसे कि हमारी PUBG Mobile Lite में बहुत सारे इवेंट आते है उसे में से एक और यह इवेंट होगा उसमें यह हमें देखने को मिल सकती है मतलब यह दिखने में बहुत ओपी दिखरे बट वह हमें विनर पास में नहीं मिलेगी तो गाइज उसके बाद हमें आता है यह वाला सूट मतलब यह वाला अड्रेस भी बहुत अच्छा दिख रहा है पर मुझे इसा लग रहा है कि वाले बैक पैक की स्किन हमें विनर पास में नाइबर की विनर पास में जो रिडिम सेक्षन होता है उसमें देखने को मिल सकती है है बट हमें उसको रिडिम करना होगा सबस्क्राइब देखकर इदर तक आ चुके तो एक लाइक तो बनता है अपने भाई के लिए तो जल्दी से लाइक करना सबस्के बाद आते हैं वाले हेलमेट की स्कीन मतलब देख सकते हो यह वाले हेलमेट के स्कीन हमें मिलने के संबावना है यह वाले भी बहुत अच्छे दिख रही है बट जो मैंने पहले दिखाए थी वह वाले हेलमेट के स्कीन या यह वाले हेलमेट के स्कीन इन दोनों में से कोई हमें देखने को मिल सकती है और एक हमें क्रेट में भी देखन डीट आइट ऐने बट रेट में तो हंडुर्ट सेन्गे इंगे क्योंकि पप जी में उन्होंने हिसकोफ क्रेट में ही दे दिये था वाली सो गयं जुसके बाद आती है यह वाली पिंद मतलब यह धिकने में तो लेडिस की है बट बट यह बहुत ही अच्छा दिक रही है और साथे साथ मुझे इसा लग रहा है कि यह लेजिंट्री आउट फीड भी है तो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बाता ना मुझे तो यह बहुत बड़े लगी मतलब क्या ही बताए मुझे यह बहुत ही अच्छी लगी और अभी तक आपने हमेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो जल्द से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए क्योंकि मैं इसे इंट्रेस्टिंग वीड स्कीन देखने को मिल सकते है कि अंच्छीं क्यों बिंतके करेंट करेंँ मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी सो गाइज आगे बढ़ते हुए देख सकते हैं हमें एक एम की स्किन मिल सकती है यह वाली बट इस वाली हमारे विनर पास में उन्होंने रिडिम सेक्षेन में भी इसी स्किन देदी है पर उससे काफी अच्छी वाली स्किन दिक रही है और आप यह एक एम मिलवर हो तो कमेट म इसे बट इसमें हैस्टेय एक एम जरूर रिकना घैस साथ या साथ उसके बाद देख सकते हैं वाली टीपी की स्किन भी हमें देखने को मिल सकती है अभी तक हमें टीपी की स्किन देखने को नहीं मिली पपजी लाइट में जितनी भी सीजन हो या विनर पास आप यूके करके जरूर बाताना शाहिए साथ हमें M416 की स्कीन भी देखने को मिल जकती है मुझे तो बहुत आप आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बाताना शोगाई बस इतना ही था इस यूडियो में अगर यूडियो पसंदे तो लाइक शेर कमेंट करना और चैनल पनाए तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो मैं मिलता हूँ कि एक और इंट्रेस्टिंग वोड़ी के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त जैहिन बंदे मात्र